दोस्तों, आपके मन में कई बार ये सवाल आया होगा कि Lawyer, Advocate और Barrister में आखिर क्या अंतर होता है। Senior advocate, advocate general, solicitor general और Attorney General, ये टर्म्स भी आपने बहुत बार सुने होंगे। महात्मा गांधी Barrister थे या Advocate? दोस्तों, आज के इस वीडियो में कॉमनली इस तरह के यूज़ किए जाने वाले टर्म्स को आप समझेंगे, इन्हें कब और किसके लिए यूज़ करना है ये भी आप जानेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम दो टर्म्स Lawyer और Barrister को समझ लेते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं Lawyer की, जिसे वकील कहते हैं। तो बेसिकली Lawyer या वकील वो इंसान होते हैं जिसने लॉ की पढ़ाई की हो, जो लॉ ग्रेजुएट हो। अब चाहे उसने तीन साल का एलएलबी का कोर्स किया हो या फिर पाँच साल का बीए एलएलबी का कोर्स किया हो, वो Lawyer होता है, लेकिन Advocate नहीं होता है। इसे आप आगे समझेंगे। तो आप कह सकते हैं कि जिसके पास लॉ की डिग्री है, जिसने लॉ की पढ़ाई की है, वो Lawyer या वकील होते हैं। लेकिन सिर्फ एक Lawyer बनकर आप किसी भी क्लाइंट को कोर्ट में रिप्रेजेंट नहीं कर सकते हैं या आप किसी का केस नहीं लड़ सकते हैं। क्यों, ये भी आप आगे थोड़ी देर में समझ जाएंगे। दूसरा टर्म है Barrister. आपको बता दें कि अगर आपने इंडिया में लॉ की डिग्री प्राप्त की है तो आप बनते हैं Lawyer. वहीं अगर आपने इंग्लैंड में या फिर साउथ अफ्रीका में लॉ की पढ़ाई करके डिग्री प्राप्त की है तो आप बनते हैं Barrister. सिर्फ टर्म डिफरेंट है, बाकी दोनों का मतलब एक ही होता है। और Lawyer की तरह ही Barrister भी किसी भी क्लाइंट को कोर्ट में रिप्रेजेंट नहीं कर सकता है या फिर उनके केसेस नहीं लड़ सकता है। इंडिया में जब कोई Lawyer या Barrister खुद को बार काउंसिल में इनरोल करवा लेता है तब उसे Advocate यानी कि अधिवक्ता कहते हैं। तो मान लीजिए आपने लॉ की डिग्री कंप्लीट कर ली है, अब आप बीसीआई यानी कि बार काउंसिल ऑफ इंडिया में खुद को इनरोल करने के लिए बीसीआई का एग्ज़ाम देंगे, जिसे पास करने के बाद आप वहां खुद को इनरोल कर सकेंगे। इसके बाद आपको बीसीआई से कोर्ट में प्रैक्टिस करने का लाइसेंस मिल जाएगा और आप Lawyer से प्रमोट होकर के बन जाएंगे Advocate, मतलब अधिवक्ता। तो अब आप ये समझ सकते हैं कि यदि कोई व्यक्ति अपने आप को Advocate या फिर अधिवक्ता बताता है तो इसका मतलब होता है कि उसके पास अदालत में प्रैक्टिस करने का लाइसेंस है और वह क्लाइंट को कोर्ट में रिप्रेजेंट कर सकता है और उनके केसेस लड़ सकता है। तो दोस्तों, बेसिकली यही डिफरेंस होता है Advocate और Lawyer में। जो Lawyer होते हैं उनके पास सिर्फ और सिर्फ लॉ की डिग्री होती है, या फिर Barrister होते हैं उनके पास भी लॉ की डिग्री होती है, लेकिन वो कोर्ट में केसेस नहीं लड़ सकते हैं या फिर क्लाइंट को कोर्ट में रिप्रेजेंट नहीं कर सकते हैं। वहीं जो Advocate या फिर अधिवक्ता होते हैं वो बार काउंसिल में इनरोल्ड होते हैं और उनके पास कोर्ट में प्रैक्टिस करने का लाइसेंस होता है। वो क्लाइंट को कोर्ट में रिप्रेजेंट कर सकते हैं और उनके केसेस लड़ सकते हैं। अब Advocate के भी तीन टर्म होते हैं, advocate, senior advocate, advocate on record यानी AOR। Advocate आप जानते हैं कि वो होते हैं जो क्लाइंट को कोर्ट में रिप्रेजेंट कर सकते हैं और उनके केसेस लड़ सकते हैं। अब ये Senior Advocate क्या होते हैं? तो Senior Advocate की मान्यता हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट उन एडवोकेट्स को देते हैं जिनके पास अच्छा खासा एक्सपीरियंस यानी कि अनुभव होता है और कानून की अच्छी जानकारी हो। मतलब ऐसे एडवोकेट्स जिनके पास दस वर्ष से ज़्यादा का प्रैक्टिस का एक्सपीरियंस हो और तमाम सारे केसेस में अपीयर हुए हों और कितने फैसले उनके फेवर में आए या फिर नहीं आए हैं, उनका कैसा रिकॉर्ड है, इसके आधार पर ये डिसाइड किया जाता है। जब कोई Senior Advocate हो जाता है तो उनका गाउन, उनका कोट, ये सब डिफरेंट हो जाता है और उनकी फीस भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। बेसिकली Senior Advocate का दर्जा उनका ईयर ऑफ एक्सपीरियंस और नॉलेज देख करके दिया जाता है। इसके बाद आता है Advocate On Record यानी AOR। ये बात शायद आपको नहीं पता होगी कि सुप्रीम कोर्ट, जिसे अपेक्स कोर्ट, उच्चतम न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय भी कहा जाता है, इसमें सिर्फ और सिर्फ AOR ही केस को फाइल कर सकते हैं। जनरली हर कोर्ट के अपने कुछ रूल्स, फंक्शंस और प्रोसीजर होते हैं। ठीक उसी तरह सुप्रीम कोर्ट के भी अपने कुछ अलग रूल्स हैं। तो अगर सुप्रीम कोर्ट में कोई भी Advocate केस फाइल करने चला आएगा तो सुप्रीम कोर्ट का टाइम वेस्ट होगा। इसलिए जो AOR यानी कि Advocate On Record में रजिस्टर्ड होते हैं, सिर्फ और सिर्फ वही Advocate सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल कर सकते हैं। अब एक बात आप और समझ लीजिए कि केस ड्राफ्ट तो चाहे कोई भी कर सकता है, यहाँ तक कि बहस भी कोई भी कर सकता है। सिर्फ केस फाइलिंग के लिए रिस्ट्रिक्शन दी गई है कि केस फाइल सिर्फ और सिर्फ AOR ही करेगा, क्योंकि उनको इन सब चीज़ों की नॉलेज होती है कि सुप्रीम कोर्ट कैसे काम करता है, सुप्रीम कोर्ट के रूल्स क्या होते हैं। AOR बनने के लिए आपको सुप्रीम कोर्ट की AOR की परीक्षा पास करनी पड़ती है। इसके बाद हम बात करते हैं Advocate General की, जिसे महाधिवक्ता कहते हैं। प्रत्येक स्टेट के गवर्नर यानी कि राज्यपाल अपने स्टेट के लिए एक Advocate General को अपॉइंट करते हैं। Advocate General यानी कि महाधिवक्ता का काम ये होता है कि अगर स्टेट गवर्नमेंट को अदालत में रिप्रेजेंट करना होता है तो ये काम Advocate General करते हैं, यानी कि ये अदालत में सरकार का पक्ष रखते हैं। तो राज्य सरकार के सारे केसेस को कोर्ट में रिप्रेजेंट करते हैं Advocate General. इसके साथ ही अगर स्टेट गवर्नमेंट को कोई लीगल एडवाइस चाहिए होते हैं तो वो भी Advocate General ही देते हैं। Advocate General को स्टेट का फर्स्ट लॉ ऑफिसर कहा जाता है। इसके बाद हम बात करते हैं Attorney General की। Attorney General को हिंदी में महान्यायवादी कहा जाता है। जिस तरह से Advocate General किसी भी लीगल मैटर के लिए कोर्ट में स्टेट गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक उसी तरह से Attorney General सेंट्रल गवर्नमेंट के केसेस को लड़ते हैं या कोर्ट में केंद्र सरकार का पक्ष रखते हैं। Attorney General को देश का फर्स्ट लॉ ऑफिसर कहा जाता है। ये सेंट्रल गवर्नमेंट के किसी भी लीगल मैटर में सलाह देते हैं यानी कि एडवाइस देते हैं। Attorney General के बाद सेकंड नंबर पर होते हैं Solicitor General. Solicitor General को देश का सेकंड लॉ ऑफिसर कहा जाता है। ये केंद्र सरकार के किसी भी लीगल मैटर में Attorney General की हेल्प करते हैं। तो Attorney General को कंट्री का फर्स्ट लॉ ऑफिसर कहा जाता है और Solicitor General को कंट्री का सेकंड लॉ ऑफिसर कहा जाता है। दोस्तों, दो टर्म आप और सुनते हैं, एक Public Prosecutor और दूसरा Government Pleader. हमारे देश में किसी भी व्यक्ति या व्यक्तियों के समूह द्वारा किए गए आपराधिक कृत्य को पूरे समाज के खिलाफ किया गया अपराध माना जाता है। इस लिहाज से अपराधी द्वारा किए गए किसी भी अपराध के लिए सजा तय करने की जिम्मेवारी न केवल अपराध का शिकार हुए यानी कि पीड़ित व्यक्ति की होती है, बल्कि अपराधी को सजा देने का दायित्व पूरे समाज और सरकार पर होता है, क्योंकि किसी भी व्यक्ति द्वारा किया गया अपराध पूरे समाज को प्रभावित करता है। ऐसे में अगर एक Advocate जो सरकार की तरफ से पीड़ित का पक्ष लेता है यानी विक्टिम की तरफ से कोर्ट में प्रस्तुत होता है, इसे ही Public Prosecutor यानी लोक अभियोजक कहा जाता है। Public Prosecutor आपराधिक मामलों, जिन्हें फौजदारी के मामले या इंग्लिश में क्रिमिनल केसेस कहते हैं, ऐसे केसेस में पीड़ित पक्ष को रिप्रेजेंट करने या उन्हें न्याय दिलाने के लिए सरकार द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं। Public Prosecutor से अपेक्षा की जाती है कि वह निष्पक्ष रूप से कार्य करे और मामलों में मामलों से संबंधित सभी तथ्यों, दस्तावेजों और साक्ष्यों को अदालत के सामने प्रस्तुत करे ताकि अदालत न्याय कर सके। तो Public Prosecutor वो होते हैं जो आपराधिक मामलों में यानी कि क्रिमिनल केसेस में पीड़ित को न्याय दिलाने के लिए सरकार की तरफ से अपॉइंट किए जाते हैं। जो वकील सिविल केसेस यानी कि दीवानी मामलों में पीड़ित को न्याय दिलाने के लिए सरकार की तरफ से नियुक्त किए जाते हैं वो कहलाते हैं Government Pleader. तो आपराधिक मामलों में पीड़ित को न्याय दिलाने के लिए सरकार की तरफ से अपॉइंट किए गए वकील Public Prosecutor कहे जाते हैं और सिविल केसेस में पीड़ित को न्याय दिलाने के लिए सरकार की तरफ से नियुक्त किए गए वकील को Government Pleader कहते हैं।
दोस्तों, अब मैं आशा करता हूं कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियोस पाने के लिए चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.